नमस्कार, हेलो फ्रेंड्स, Ghar Ka Khana Sehat Ka Khazana में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाएंगे चने की दाल का सलाद, जो कि खाने में बहुत बहुत tasty और साथ में बहुत बहुत सेहतमंद भी है। तो दोस्तों इसलिए हमें चने की दाल का किसी न किसी रूप में सेवन करना चाहिए। तो आज हम बनाएंगे चने की दाल से चने की दाल का सलाद। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों चने की दाल का सलाद बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए यहाँ पे चने की दाल। हमने यहाँ पे लिए चने की दाल करीब ढाई सौ ग्राम। दोस्तों सबसे पहले हम चने की दाल को छांट लेंगे। इसे हमने पहले से ही छांट के रखा हुआ है। तो अब हम कोई गहरा बर्तन लेंगे और इसमें हम ये चने की दाल डाल देंगे। और अब हम इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से मसल मसल कर दाल को धो लेंगे, ताकि इसमें जो भी केमिकल होगा वो सब निकल जाए पानी के साथ। दोस्तों हमारे देश में तरह तरह की दालें पाई जाती है, जैसे कि मसूर, अरहर, उड़द, मूंग, चना इत्यादि। इनमें से चने की दाल को अगर हम स्वास्थ्य की नज़र से देखें तो ये बहुत बहुत फायदेमंद होती है। इसमें बहुत से पोषक तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर को फायदा पहुंचाते हैं, जैसे कि इसमें कैल्शियम होता है, प्रोटीन, विटामिन, आयरन, फाइबर, रेशे आदि से भरपूर है। तो दोस्तों दाल को अच्छे से धोने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे पानी और ढककर रात भर भीगने के लिए छोड़ देंगे। दोस्तों अगले दिन सुबह दाल को चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, दाल हमारी अच्छे से भीग गई है। तो अब हम दाल के पानी को निकाल लेंगे। पहले हम दाल को हाथ से अच्छे से मसल लेंगे और अब हम ये जो पानी है इसको हम निकाल लेते हैं और एक दो बार इसे पानी से हम अच्छे से धो लेंगे। दोस्तों चने की दाल प्रोटीन की खदान है, जिसे रोज रोज अपने खाने में शामिल करना लाभकारी होता है। चने की दाल को बहुत से तरीकों से बनाया जाता है, जैसे कि चने की दाल को पीस कर बेसन बनाया जाता है और उस बेसन से लड्डू बनाए जाते हैं, पकोड़े बनाए जाते हैं। और दोस्तों चने की दाल से चने की दाल बनाई जाती है। चने की दाल को भिगोकर चने की सब्जी बनाई जाती है, चने की दाल के सलाद बनाए जाते हैं और भी बहुत सारी रेसिपीज हैं जो चने की दाल से बनाई जाती हैं। फ्रेंड्स दाल को धोने के बाद अभी हम इसे साइड में रख देते हैं। तो अब हम सलाद बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर प्याज। तो सबसे पहले हम प्याज को बारीक बारीक काट लेंगे। दोस्तों चने की दाल पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। आयरन की कमी से शरीर में बहुत सी परेशानियां होती है, जैसे कि एनीमिया। chana dal में आयरन प्रोटीन होता है, इसके खाने से शरीर में हीमोग्लोबिन बढ़ता है। दोस्तों चने की दाल का हमें किसी न किसी रूप में ज़रूर सेवन करना चाहिए। तो फ्रेंड्स प्याज को हमने काट लिया, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे हमने, इसको हमने बारीक बारीक काट लिया है। और अब हम लेंगे यहाँ पर हरी मिर्च। हमने यहाँ पे लिए चार हरी मिर्च, इसको भी हम बारीक बारीक काट लेंगे। और हरी मिर्च को काटने के बाद अब हमने यहाँ पर ले लिए ये दाल, भीगी हुई दाल है ये, और इसमें हम डाल देंगे ये बारीक कटे प्याज।
और बारीक कटी हरी मिर्च भी हम इसमें डाल देते हैं। तो दोस्तों, अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। और अब हम इसमें डालेंगे काला नमक एक चौथाई चम्मच। और अब इसमें डाल देंगे दरदरी कुटी काली मिर्च आधा छोटी चम्मच। और अब हम इसमें डालेंगे आधा नींबू का रस। आप चाहें तो एक भी डाल सकते हैं, अगर आप ज़्यादा खट्टा खाना पसंद करते हैं। तो हम यहाँ पर डाल रहे हैं आधा नींबू का रस। और नींबू का रस डालने के बाद अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। दोस्तों, अब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। थोड़ा सा हम इसमें चाट मसाला डाल देते हैं और इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों, बनकर तैयार है हमारा चने की दाल का सलाद, जो कि बहुत बहुत tasty है, साथ में हेल्दी भी है। तो अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। दोस्तों, आप इसे अपने घर पे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए, हमें उम्मीद है ये आपको बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों, आपको चने की दाल के सलाद की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए और साथ में जो घंटी का बटन है उसे बजा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। तो घर का खाइए, सेहत बने और हमेशा फिट रहिए। नमस्कार, टेक केयर एंड बाय।